नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए, प्रारंभिक शिक्षकों की बहाली पाँच से जो आप लोग का शेड्यूल है, काउंसलिंग शेड्यूल, उसे जारी कर दिया गया है बिहार सरकार के तरफ से, शिक्षा विभाग के तरफ से। वो डिटेल इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं। ऑलरेडी पहले से हमने दो से तीन वीडियो बना दिया शेड्यूल को लेकर, क्योंकि शेड्यूल आपका दो से दो तरह का शेड्यूल है। एक जहां आवेदन हुआ है दिव्यांग लोगों का, एक जहां आवेदन नहीं हुआ है। तो वो डिटेल आपको इस वीडियो में आपको हम बताने वाले हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा डिटेल दिया हुआ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन कर लीजिए प्रेस, ताकि जो भी वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और उस वीडियो का आप लाभ उठा सकें। राज्य के वैसे नौजवानों का जो शिक्षक बनने के लिए योग्य थे तथा स्कूलों में अपनी सेवा देने के लिए करीब ढाई साल से प्रतीक्षारत थे, उनका इंतज़ार समाप्त होने जा रहा है। सरकार ने 15 अगस्त के पहले नियुक्ति पत्र बांटने की घोषणा की थी और हम अपने वादे को पूरा करने जा रहे हैं। विजय कुमार चौधरी, शिक्षा मंत्री, वो जो बोले थे वही बात फिर उसी चीज़ को वो दोहराए हैं कि हम अपने वादे पे अटल हैं, जो हम एक बार कमिटमेंट कर देते हैं उसके पीछे नहीं हटते, और वही आज किया गया। अभी भी बोल रहे हैं कि 15 अगस्त से पहले सब शिक्षकों का नियुक्ति हो जाएगा। तो देखिए, अभी तो काउंसलिंग का शेड्यूल नहीं आया है, बारह तक काउंसलिंग रखा गया है, बारह अगस्त तक, दो डेटों में है, इसलिए क्योंकि एक डेट का शायद नहीं दे पाया है यहाँ पे अपडेट, दूसरे का है, हाँ दूसरे का भी अपडेट दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। राज्य के प्रारंभिक स्कूलों में चौरानवे हज़ार शिक्षक पदों पर नियुक्ति के लिए काउंसलिंग की तिथि तय हो गई है। पटना हाईकोर्ट के आदेश पर, निर्देश पर गुरुवार तक दिव्यांग शिक्षक अपना आवेदन करेंगे, यानी कि 25 तक जो टाइम दिया गया था दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए, वो उनका आवेदन 25 तक चलते रहेगा। इस बीच बुधवार को ही शिक्षा विभाग ने प्रारंभिक स्कूलों के लिए दो अंतिम नियोजन शेड्यूल तैयार कर लिया है। 5 जुलाई से 9 अगस्त के बीच प्रारंभिक स्कूलों के लिए चयनित सभी अभ्यर्थियों की नियुक्ति कर ली जाएगी। यानी कि पाँच जुलाई से नौ अगस्त के बीच में जितने भी चयनित अभ्यर्थी होंगे प्रारंभिक के, उनका नियुक्ति कर लिया जाएगा। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने हिंदुस्तान को बताया कि पाँच जुलाई से प्रारंभिक शिक्षकों की नियुक्ति आरंभ हो जाएगी। कहा कि बुधवार शाम तक मिली रिपोर्ट के मुताबिक राज्य के बहुत कम नियोजन इकाइयों में दिव्यांग अभ्यर्थियों के आवेदन आए हैं। विभाग ने नियोजन इकाइयों को दो श्रेणियों में बांटकर अलग-अलग नियोजन शेड्यूल बनाया है। पहली श्रेणी उन नियोजन इकाइयों की है जहां दिव्यांगों ने आवेदन नहीं किए हैं, यानी कि जो दिव्यांग लोग आवेदन नहीं भरे हैं, पहला श्रेणी वही है। दूसरी श्रेणी की नियोजन इकाई वैसी है जहां दिव्यांगों के आवेदन आए हैं। श्री चौधरी ने बताया कि काउंसलिंग के लिए दौरान अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की जांच के साथ ही नियुक्ति पत्र बांट दिए जाएंगे। यानी कि जब तक आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा, जब तक आपका नियुक्ति पत्र नहीं मिलेगा। यानी पूरी तरह से कहिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद ही आपको नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। जहां दिव्यांगों ने आवेदन किए वहां का शेड्यूल अलग। बकौल शिक्षा मंत्री दिव्यांगों के आवेदन नहीं आने वाली नियोजन में से पाँच जुलाई को नगर निकाय नियोजन इकाइयों में, सात जुलाई को प्रखंड नियोजन इकाइयों में और बारह जुलाई को पंचायत नियोजन इकाइयों में चयनित अभ्यर्थियों की फाइनल काउंसलिंग होगी। जिन नियोजन इकाइयों में दिव्यांगों के आवेदन आए हैं वहां दो अगस्त को नगर निकाय नियोजन इकाइयों में, चार अगस्त को प्रखंड नियोजन इकाइयों में और नौ अगस्त को पंचायत नियोजन इकाइयों द्वारा फाइनल काउंसलिंग कराई जाएगी। पंचायतों की परामर्शी समितियां करेगी चयन। राज्य सरकार द्वारा गठित परामर्शी समिति ही चौरानवे हजार पदों पर होने वाली प्राथमिक शिक्षकों की नियुक्ति करेगी। पंचायती राज विभाग की नौ जून की अधिसूचना के आलोक में बुधवार को शिक्षा विभाग ने इस बाबत निर्णय लिया। शिक्षा विभाग के उप सचिव अरशद फिरोज द्वारा जारी अधिसूचना के मुताबिक ग्राम पंचायत परामर्शी समिति के अध्यक्ष ग्राम पंचायत के भंग होने की तिथि को कार्यरत मुखिया होंगे। उसी प्रकार प्रखंड परामर्शी समिति पंचायत स्तर पर बहाली करेगी। इसके अध्यक्ष पंचायत समिति के भंग होने की तिथि को कार्यरत प्रखंड प्रमुख को माना जाएगा। अब यहाँ पे देख लीजिए, STET पास सभी अभ्यर्थी शिक्षक नियुक्ति के पात्र होंगे।
मेरिट लिस्ट में नहीं आने वाले विद्यार्थी परेशान न हो, मंत्री। शिक्षा विभाग की ओर से शीघ्र अधिसूचना जारी की जाएगी। जैसा कि हम आपको बता दें कि STET को लेकर बहुत सारे गंभीर आरोप लग रहे हैं शिक्षा विभाग के पास, उसी से रिलेटेड न्यूज है। यहाँ पे बताया गया है कि माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले सभी शिक्षक अभ्यर्थी आगामी शिक्षक बहाली में पात्र होंगे। इसमें STET 2011 और बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा 21 जून को जारी STET 2019 की दोनों प्रकार की सूची के अभ्यर्थी शामिल हैं। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा है कि सरकार ने इस मुद्दे पर निर्णय कर लिया है। 2019 की STET में जो भी क्वालिफाई किए हैं वे सभी सातवें शिक्षक नियोजन के लिए पात्र होंगे, चाहे वे बोर्ड द्वारा जारी सूची qualify and in merit list में हों अथवा qualify but not in merit list के हों। मंत्री ने कहा कि इसको लेकर मेरिट लिस्ट में नहीं आने वाले विद्यार्थी परेशान न हो। निर्णय लिया जा चुका है और प्रक्रियाओं को पूरा करने के बाद शीघ्र ही विभाग की ओर से इसको लेकर अधिसूचना जारी कर दी जाएगी। उन्होंने कहा है कि शिक्षा विभाग एनसीटी के पूर्णतः अनुसरण करता है। इसको लेकर पहले ही STET में पात्र हो चुके अभ्यर्थियों की मान्यता भूतलक्षी प्रभावशीलता उम्र की जा चुकी है। इस परिप्रेक्ष्य में सातवें शिक्षक नियोजन में 2011 में माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले भी अगले चरण की बहाली में आवेदन कर सकेंगे। तो ये माननीय शिक्षा मंत्री जी के तरफ से इस पूरा एनालिसिस आया है। तो दोस्तों, ये पूरा अपडेट हमने अपने YouTube channel के माध्यम से आपको प्रोवाइड कराया। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके बता सकते हो। अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ दूसरों ग्रुपों में इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। ऐसे ही न्यूज़ अपडेट पाने के लिए बने रहें। फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।